क्या बगावत करेंगी सीएम आतिशी? क्यों केजरीवाल को आतिशी पर है इतना भरोसा? क्या है राम लक्ष्मण का केजरीवाल कनेक्शन? क्यों कठपुतली सीएम कहलाई आतिशी?
क्या दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी मार्लेना ने बगावत का मूड बना लिया है? दिल्ली के सीएम आतिशी मार्लेना आखिर क्यों कहलाई कठपुतली सीएम? ये सवाल ऐसा है जिनका जवाब आपको इस खबर में मिल जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, क्या सीएम बनकर आतिशी को सीएम की तरह ही उनकी पार्टी ट्रीट कर रही है, या फिर अब भी अरविंद केजरीवाल ही सीएम हैं और आतिशी जैसे पहले थी अब भी वैसे ही हैं हाथ की कठपुतली? तो चलिए बिना देरी के खबर की शुरुआत करते हैं और सब कुछ आपको बताते हैं कि क्या दोबारा से सीएम की कुर्सी पर बैठने का सपना देखने वाले केजरीवाल को आतिशी मार्लेना धोखा देने वाली हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी ने 23 सितंबर को जिस तरह से पदभार संभाला था उसकी खूब चर्चा है। पदभार संभालते वक्त आतिशी ने अपने बगल में छोड़ी खाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री की ये कुर्सी अरविंद केजरीवाल की है। इस दौरान उन्होंने खुद की तुलना भरत और अरविंद केजरीवाल की तुलना श्री राम से की। आतिशी ने कहा कि
जैसे भरत ने 14 साल भगवान श्री राम की खड़ाऊ रखकर अयोध्या का शासन संभाला, वैसे ही मैं चार महीने दिल्ली की सरकार चलाऊँगी।
आतिशी साल 2013 में आम आदमी पार्टी से जुड़ी। वो साल 2015 से लेकर 2018 तक दिल्ली के तत्कालीन शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया की सलाहकार के तौर पर काम कर रही थी। बाद में दिल्ली सरकार में मंत्री बनी और अब मुख्यमंत्री हैं। दूसरे नेताओं की तुलना में आतिशी की राजनीतिक यात्रा बहुत लंबी नहीं रही है, लेकिन उन्हें अपने नेता अरविंद केजरीवाल का विश्वास मिला, जो उन्हें दिल्ली के मुख्यमंत्री पद के लिए काबिल समझते हैं। आतिशी बतौर मुख्यमंत्री क्या छाप छोड़ पाएंगी, इस पर तरह-तरह के कयास लग रहे हैं। उनकी शैली पर भी खूब चर्चा हो रही है। सवाल ये भी है कि खाली कुर्सी बगल में लगाकर आतिशी ने जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके लोकतांत्रिक देश में क्या मायने हैं? क्या ये कदम मुख्य विपक्षी भाजपा के लिए नई चुनौती पेश करेगा? क्या कम्युनिस्ट विचारधारा के परिवार से आने वाली आतिशी भी आम आदमी पार्टी के सॉफ्ट हिंदुत्व वाली छवि को ही आगे बढ़ा रही हैं? इन सवालों को लेकर वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विशेषज्ञ क्या कुछ कहते हैं, चलिए आपको बताते हैं। आम आदमी पार्टी के विधायक राजेश गुप्ता, राजनीतिक विश्लेषक और पत्रकार आशुतोष और वरिष्ठ पत्रकार रूपश्री नंदा ने एक मीडिया चैनल को दिए अपने इंटरव्यू में क्या कहा है, चलिए आपको बताते हैं।
आतिशी को ही क्यों बनाया गया सीएम?
मुख्यमंत्री के तौर पर आतिशी के नाम की घोषणा को लेकर आम आदमी पार्टी के संदर्भ में पूछे गए सवाल पर वरिष्ठ पत्रकार आशुतोष इसके पीछे कई कारण बताते हैं। उनके मुताबिक उन्हें लगता है कि
अरविंद केजरीवाल को रिप्लेस करने के लिए आतिशी सबसे बेहतर विकल्प हैं। इसके पीछे कई कारण हैं। पहला तो ये कि उनका मंत्रालयों को संभालने का अनुभव जो अभी तक सामने आया है वो अच्छा था। नौकरशाहों से काम लेने का उनका तरीका भी ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है कि वो पढ़ी लिखी हैं, ऑक्सफोर्ड और सेंट स्टीफन से होकर आई हैं। तो ये नहीं कह सकते जैसा कि आमतौर पर नेताओं के बारे में कहा जाता है कि ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, तो उनका चयन अपने आप में एक अच्छा चयन है और वो अरविंद केजरीवाल की विरासत को आगे बढ़ाने का काम कर सकती हैं।
आम आदमी पार्टी के विधायक राजेश गुप्ता कहते हैं कि
बहुत सारे डिपार्टमेंट उनके यानी आतिशी के पास थे, सबसे ज्यादा मंत्रालय उन्हीं के पास थे, बहुत अच्छे तरीके से संभाल भी रही थी। इसके अलावा वो पढ़ी लिखी हैं और एक महिला हैं, ये भी अपने आप में एक ज़रूरी यूएसपी है। आप अगर आम आदमी पार्टी को देखें तो हमारी जितनी योजनाएं हैं वो महिलाओं को ज़्यादा फायदा पहुंचाती हैं, तो ये भी एक एंगल बहुत ज़रूरी था। सबसे ज़्यादा ज़रूरी था कि जो भी उस कुर्सी पर बैठे उसे इस बात की समझ ज़रूर हो कि आम आदमी पार्टी एक नॉर्मल किस्म की run of the mill kind of party नहीं है। ये वो पार्टी है जिससे जनता का जुड़ाव बहुत ज़रूरी है। वो इस बात को समझें कि जो वोट है वो अरविंद केजरीवाल जी के नाम पर पड़ते हैं, हमने लिए हैं और हम आगे भी मांगेंगे। तो इस बात को ज़रूर समझें कि ये कुर्सी अरविंद केजरीवाल जी के नाम थी और है और रहेगी। तो ये समझना ज़रूरी था और इस एस्पिरेशन के साथ जब जनता के सामने वो खड़ी हो तो जनता में अरविंद केजरीवाल जी का अक्स उसमें दिखाई दे।
वरिष्ठ पत्रकार रूपश्री नंदा आतिशी को चुने जाने पर कहती है कि ये बिल्कुल से अप्रत्याशित था। मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी और उप मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे के बाद एक तरफ आतिशी ने सरकार में उनकी जगह ली और उनके पास सबसे ज्यादा पोर्टफोलियो थे। वो हर जगह सार्वजनिक कार्यक्रमों में अरविंद केजरीवाल के साथ जाती थी। आतिशी हर वक्त उनके साथ रही। मेरी नजर में सबसे बड़ी चीज जो आतिशी के फेवर में गई वो ये है कि वो टॉप लीडरशिप का भरोसा जीतने में कामयाब रही और दूसरी ये चीज है कि वो एक महिला है, बहुत पढ़ी लिखी है और अपने दम पर वो खड़ी हो सकती हैं और कुछ कर भी सकती हैं। वो खुद भी युवा हैं और युवाओं को पार्टी की ओर आकर्षित कर सकती हैं। हालांकि रूपश्री कहती हैं कि ये कहना गलत होगा कि जो दूसरे मंत्री थे वो काबिल नहीं थे। आम आदमी पार्टी एक तरह से अपनी इमेज मेकओवर करने की कोशिश कर रही है। आम आदमी पार्टी लोगों से ये कहना चाहती है कि हम जहां से आए थे हम वहीं हैं। जब अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और संजय सिंह जेल में थे तब विरोध प्रदर्शन के दौरान आतिशी और सौरभ भारद्वाज हमेशा सड़कों पर दिखे। कभी-कभी गोपाल राय भी दिखते थे, हालांकि वो पार्टी संभालते थे। तो यही सब कारण रहे जिसकी वजह से अरविंद केजरीवाल ने आतिशी को चुना।
क्या आतिशी अरविंद केजरीवाल को करेंगी चैलेंज?
आतिशी के सीएम बनने के बाद सवाल ये भी उठ रहा है कि उन्हें इतने छोटे कार्यकाल के लिए मुख्यमंत्री पद दिया गया है। एक दूसरा सवाल ये भी है कि क्या कोई आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल को चैलेंज कर सकता है? इस पर आशुतोष का कहना है कि
हमारे देश में जो माहौल रहा है उसमें शीर्ष पर बैठा नेता हमेशा कुर्सी को लेकर डर में रहा है। जब भी किसी दूसरे नेता का चयन होता है तो उसमें सबसे ज्यादा जरूरी है विश्वास पात्र होना। हालांकि इसमें नीतीश कुमार भी चक्री खा चुके हैं और हाल ही में हेमंत सोरेन को भी चक्री खानी पड़ी थी। लेकिन आतिशी के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उनके प्रति अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया का विश्वास है। हालांकि आने वाले वक्त में कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब तक आम आदमी पार्टी में त्रिमूर्ति अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह एकजुट है, तब तक कोई भी बगावत संभव नहीं है। इन तीन लोगों में ही ताकत है कि वो पार्टी से अलग विधायकों को लेकर कुछ कर सकते हैं। खाली कुर्सी और राम भरत का उदाहरण।
आतिशी ने जब मुख्यमंत्री पद ग्रहण किया था तब उन्होंने एक खाली कुर्सी को अपने बगल में रखा था और कहा था कि वो अरविंद केजरीवाल की प्रतिनिधि हैं। विपक्ष उन पर आरोप लगा रहा है कि वो कठपुतली मुख्यमंत्री हो सकती हैं। ऐसे में ये संदेश देना और राम भरत का उदाहरण देना, जो कि राजशाही का उदाहरण है, कितना वाजिब है। इस सवाल विश्लेषकों का मानना है कि
जनता विश्वास के ऊपर वोट देती है। जनता चेहरे पर विश्वास करती है कि क्या ये आदमी वादा पूरा कर पाएगा। जब हमने वोट मांगा तो अरविंद केजरीवाल जी के नाम पर वोट मांगा। आज भी लोगों के मन में मुख्यमंत्री का मतलब केजरीवाल है। ये मन में भर चुका है, इसे निकालना हम लोगों के लिए और जनता के लिए मुश्किल हो गया है। खाली कुर्सी की बात जो है ये हमारे संस्कार हैं, हमारी सभ्यता है। कुछ लोग राम की बात करते हैं लेकिन राम की नहीं मानते। राम को तो मानते हैं लेकिन राम की नहीं मानते। खड़ाऊ की जो बात करते हैं, भगवान राम ने भरत को ये नहीं कहा ऐसा करो, तो ये भरत की आस्था थी।
लोकतंत्र में ऐसा किए जाने के सवाल पर बाकी कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि लोकतंत्र की अपनी कुछ गरिमाएं भी होती हैं, लेकिन साथ में कुछ आस्थाएं भी हैं। असली बात आस्था की है। संविधान में हम पहले ही पेज पर पढ़ते हैं कि we the people of India, हम भारत के लोग, तो इसमें एक आस्था है। हम अपने अंदर आस्था रखते हैं, भगवान और अपने माता-पिता में आस्था रखते हैं। अगर आतिशी का कोई विश्वास है, उनकी कोई आस्था है, तो हमें उसका सम्मान करना चाहिए। और दिल्ली के लोगों को भी एक आस्था और सम्मान है। उनकी भी एक सोच है कि हमारा मुख्यमंत्री तो केजरीवाल है, इस बात का सम्मान किया जाना चाहिए।
क्या आम आदमी पार्टी सॉफ्ट हिंदुत्व के रास्ते पर है?
आम आदमी पार्टी की सॉफ्ट हिंदुत्व वाली छवि और पार्टी की राजनीतिक धारा के बदलाव पर वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विशेषज्ञ आशुतोष का मानना है कि पार्टी में पूरी तरह से बदलाव आया है। वो कहते हैं कि पार्टी पूरी तरह से बदल गई है। आम आदमी पार्टी को 2013 में इसलिए 28 सीटें मिली क्योंकि लोगों के मन में ये विश्वास था कि ये बिल्कुल नए तरीके की पार्टी है जो कांग्रेस और बीजेपी की तरह नहीं है। 2014 लोकसभा चुनाव में सातों सीटें हारने के बाद विधानसभा में सड़सठ सीटें जीतते हैं। उस समय नायाब इमाम की मुस्लिम लोगों से वोट देने की अपील पर पार्टी ने कहा था कि हमें आपके फतवे की जरूरत नहीं है। ये वो जज्बा था जिसने पार्टी को बिल्कुल अलग दिखाया। लेकिन 2018 और 19 आते आते पार्टी को हिंदुत्व की जरूरत पड़ जाती है। तब सवाल उठते हैं कि क्या ये वही पार्टी है जो सभी धर्मों को साथ लेकर चलने की बात करती थी? मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल और पार्टी का विश्वास कम हुआ है, जिसकी वजह से 2020 के विधानसभा चुनाव में कुछ बाहर के लोगों ने आकर पार्टी को सलाह देने की कोशिश की। ये उसका नतीजा है कि हनुमान चालीसा पढ़ने की जरूरत पड़ रही है, या फिर आप कहते हैं कि नोट के ऊपर लक्ष्मी गणेश की फोटो लगा देंगे तो आपकी अर्थव्यवस्था बेहतर हो जाएगी। आम आदमी पार्टी बीजेपी के हिंदुत्व को चुनौती नहीं दे पाई। इस वजह से लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन होने और अरविंद केजरीवाल के जेल से निकलने के बाद भी लोगों के मन में कोई सहानुभूति नहीं है। सॉफ्ट हिंदुत्व की राजनीति करने के सवाल पर आम आदमी पार्टी के नेता राजेश गुप्ता क्रिकेट का एक उदाहरण देते हैं। वो कहते हैं कि मुझे लगता है इंडिया के पास बहुत अच्छे स्पिनर्स हैं, भारत घर में कभी मैच नहीं हारता, लेकिन जब हम इंग्लैंड जाते हैं और सोचें कि उन स्पिनर्स के साथ वहां जीत जाएंगे तो ऐसा नहीं है, हम वहां हमें स्पिनर्स की जरूरत होगी। यानी कुल मिलाकर आतिशी को लेकर संभावनाएं सभी तरह की नजर आ रही हैं और आने वाले वक्त को लेकर भी अब देखना होगा कि क्या आतिशी भी दूसरी चंपई सोरेन बनेगी। ये एक अच्छा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.